रोजाना खाएं 50 ग्राम भुने हुए चने, 7 दिन में दिखाई देगा चमतकार नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों, आपने भुने हुए चने तो खाए ही होंगे अगर आप भुने हुए चनों को केवल स्वाज के लिए कभी अभी खाते हैं तो इन्हीं रोजाना खाना सुरू कर दीजिए भुने हुए चने खाने से सरीर को जबरदस्त स्वाज थलाब होता है दो सकता है कि आपको भी चने खाने से हुने वाले फाइदों के बारे में जानकारी ना हो ध्यान रखें कि बाजार में भुने हुए चने दो तरह के होते हैं छिलके वाले और बिना छिलके वाले आपको बिना छिलके वाले ही खाने होते हैं चने के छिलके भी सेहत के लिए अच्छे होते हैं भूने हुए चने को यदि सही तरीके से चबा-चबा कर खाया जाए तो यह मरदाना ताकत में बढ़ुत्तरी करता है भूने हुए चने को गरीबों का बादाम भी कहा जाता है इसमें कार्बोहाइडेट्स, प्रोटीन, नमी, कैल्सियम, आयरल और विटामिन्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है भूने हुए चने खाने के फाइदों के बारे में इस वीडियो को देखकर साइद आपके मन में यह भी सवाल उठ रहा हो कि एक स्वस्थ व्यक्ति को प्रत दिन कितने चने खाने चाहिए तो एक डायटीसियन के मुताबिक एक स्वस्थ व्यक्ति को रोजाना 50-60 ग्राम चनों का सेवन करना चाहिए या उसकी सेहत के लिए कई तरह से फाइदे मन रहता है बात करते हैं इनके फाइदों के बारे में पहला है बढ़ती है प्रतिरोधक छम्ता रोजाना नाफ्ते में या दोपहर के खाने से पहले 50 ग्राम भुमे हुए चने यदि आप खाते हैं तो इससे आपके सरीर की रोग प्रतिरोधक छम्ता में जाफा होता है रोग प्रतुरोधत छम्ता बढ़ने से आप बहुत से बिमारियों से बचते हैं साथी इससे आपको मौसम बदलने पर अक्सर होने वाली सारीरिक परिसानिया भी नहीं होती है अगला है मोटापा घटाए अगर आप या आपके परिवार में कोई मोटापे से ग्रस्त है तो भूने हुए चने खाना उसके लिए बहुत ही फाइदे मन रहेगा रोजाना भूने हुए चने खाने से मोटापा की समस्या में बहुत ही रहत मिलती है इसका सेवन शरीर से अतरिक्त चर्वी को पिगलाने में बहुत मदद करता है अगला है पेसाब संबंधी रोग से छुटकारा भूने हुए चनों के सेवन से पेसाब से जुड़ी बीमारियों से छुटकारा मिलता है जिनको भी बार बार पेसाब आने की समस्या हो उन्हें रोजाना गुड़ के साथ चने का सिवन करना चाहिए आप देखेंगे कि इससे कुछी दिनों में आराम मिलने लगेगा अगला है नपुन सकता दूर करे भुने हुए चड़े दूद के साथ खाने से इस्पर्म का पतलापन दूर हो जाता है और वीर गाहा होता है यद किसी पुरुस का वीर पतला है तो चना खाने से आराम मिलेगा भुने चने को सहथ के साथ खाने से नपुन सकता दूर हो जाती है और पुरसत में वृद्ध होती है भुने चने खाने से कुछ रोग भी समाप्त हो जाता है अगला है कब्ज से रहत जिन लोगों को कब्ज की समस्या होती है उन्ही रोजाना चने खाने से बहुत आराम मिलता है कब्ज सरीर में कई बीमारीयों के करण होता है कब्ज होने पर आप दिन भर आलस महसूस करते हैं और परेशान रहते हैं अगला है पाचन सक्ति बढ़ाता है चना पाचन सक्त को संतुलित और दिमागी संत को बढ़ता है चने से खून साफ होता है जिससे तवचा में निखा रहता है चने में फासफोरस होता है जो हीमोगलोविन का लेबल बढ़ता है और किड़नी से एक्स्ट्रा साल्ट बाहर निकालता है अगला है मधुमेह में लाबकारी, भुने हुए चने खाने से मधुमेह रोग में भी लाब मिलता है भुने हुए चना गुलोकोज की मात्रा को सोख लेते हैं जिससे डायबुटीज रोग नियंतरित हो जता है डायबोटीज रोगियों के लिए प्रति दिन भुना हुआ चना खाने से ब्लड सुगर का लेवल कम होता है इसके अलाबा भुने हुए चने को रात में सोते समय चबाकर गर्म दूद पीने से सास नली से अने को रोग दूर हो जाते हैं डायबोटीज रोगियों के लिए प्रति दिन भुना हुआ चना खाने से ब्लड सुगर का लेवल कम होता है इसके अलाबा भुने हुए चने को रात में सोते समय चबाकर गर्म दूद पीने से सास नली से अने को रोग दूर हो जाते हैं